Hey guys, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सांभर। सांभर एक South Indian recipie है और इसको इडली, सांभर और बड़ा राइस के साथ भी आप खा सकते हैं और ये बहुत टेस्टी लगती है। इसको मैं आज बहुत ही इजी तरीके से बनाना बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये लिए है मैंने छोटे साइज़ के प्याज चार से पाँच। अब हम इसको इस तरह से काट लेंगे स्लाइस में। और ये लिए है मैंने सिंगी या कहीं इसको सिंगा भी बोलते हैं, इंग्लिश में इसको ड्रम स्टिक्स बोलते हैं। तो इस तरह से थोड़े छोटे साइज़ के हम इस तरह से कट कर लेंगे और इस तरह से इनका ये छिलका उतार कर हम रेडी कर लेंगे। ये इस, बाहर की स्किन इसकी हटानी होती है इस तरह से। इसी तरह से हम सारे सिंगी को रेडी कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे जो है इस तरह से कट कर लिए हैं। और ये लिया है मैंने पेठा दस बारह पीस और ये है छोटे साइज़ के बैंगन। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे हम मस्टर्ड ऑयल तीन से चार चम्मच। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हींग, मस्टर्ड सीड्स और थोड़ा जीरा, थोड़ी मेथी हाफ टी स्पून और तीन सूखी लाल मिर्च, कड़ी पत्ता और अब ऐड कर देंगे प्याज। अब हम इसको हल्का हल्का रोस्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा हमें इसको रोस्ट नहीं करना है। अब ऐड कर देंगे टमाटर। दो बड़े साइज़ की मैंने टमाटर लिए हैं। टमाटर को एक मिनट के लिए पकाएंगे हम, इस तरह से चलाते रहेंगे। अब ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च और धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हम ज़्यादा क्वांटिटी में यूज करेंगे, दो बड़े चम्मच। मिक्स करेंगे, चलाते रहेंगे और लीड से कवर करके एक मिनट के लिए और पकाएंगे। अब लीड हटाकर फिर चेक करेंगे, थोड़ा और चलाएंगे। और अब हम ऐड कर देंगे इमली का पल्प। मैंने पचास ग्राम इमली ली थी और उसको गर्म पानी में भिगोकर उसका पल्प रेडी कर लिया था।
वो मैंने ऐड किया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे तुअर दाल बॉईल की हुई। मैंने एक कप तुअर दाल ली थी और उसमें दो कप पानी डाल के मैंने उसको कुक कर लिया था, थोड़ा नमक डालकर। तो वो हम, अब हम तुअर दाल ऐड कर देंगे इसमें। अरहर दाल भी बोलते हैं इसको, तुअर दाल भी बोलते हैं। थोड़ा पानी हम और ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे। थोड़ा पानी और डालेंगे क्योंकि सांभर जो है वो काफ़ी मतलब पतला रहता है। और अब हम डाल देंगे ड्रम स्टिक्स, पेठा और बैंगन। ये छोटे साइज़ के मैंने बैंगन लिए थे जो मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था सारी सब्जियों को। अब लीड लगा के हम इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाएंगे। सब्ज़ी इसमें गाजर या फिर लौकी, घिया का भी यूज़ कर सकते हैं। चेक करेंगे कि सब्ज़ी हमारी पकी है या नहीं और इसको फिर से चलाएंगे। अब हम ऐड कर देंगे इसमें सांभर मसाला एक बड़ा चम्मच, मिक्स करेंगे। अभी हमें इसको तीन से चार मिनट के लिए और पकाना है ताकि हमारी जो सब्ज़ी हमने इसमें ऐड की है वो अच्छे से पक जाए, अच्छे से गल जाए। तो अभी तीन से चार मिनट के लिए हम इसको और पकाएंगे। तीन चार मिनट के बाद फिर हम चेक करेंगे कि हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है या नहीं। तो ये देखिए सांभर हमारा रेडी है, सब्जियां भी अच्छे से गल चुकी है और सांभर हमारा बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुका है। तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं एक बाउल में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सांभर हमारा रेडी है। आप इसे इडली, डोसा, बड़ा या फिर राइस के साथ खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.